दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel cdp queen Himanshi ma'am पर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे CTET के पेपर में जहाँ से टॉपिक्स पूछे जा रहे हैं, जहाँ से क्वेश्चंस बन रहे हैं, उन क्वेश्चंस के बारे में, उन टॉपिक्स के बारे में। अगर आप लोगों का अभी तक एग्जाम नहीं हुआ है तो आप लोग ये क्लास ज़रूर देख के जाइएगा। इस क्लास को देखने के बाद में आपके चार से पाँच नंबर कंफर्म हो जाएंगे, पक्के हो जाएंगे। तो इस क्लास को बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा। तो क्लास को शुरू करने से पहले सभी लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि सभी लोग एक बार क्लास को सभी के पास में शेयर कर दीजिए। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। पहला पॉइंट है एनसीएफ 2005 के अनुसार कक्षा तीन से पाँच तक के पर्यावरण अध्ययन को छः थीमों में विभाजित किया गया है, जो इस प्रकार हैं। कौन-कौन सी छः थीम हैं? पहला है परिवार एवं मित्र, दूसरा है भोजन, तीसरा है पानी, चौथा है आवास और पांचवा है यात्रा और छठवां है हम चीज़ें कैसे बनाते हैं, how we make things. तो आपकी जो छः ब्रॉड थीम हैं वो आपकी कौन-कौन सी हैं? Family and friends, food, water, shelter, travel and how we make things. तो ये आपकी छः ब्रॉड थीम्स हैं, इनको आप लोग याद रखिएगा। और अगर आपसे पूछ दिया जाए कि इनमें से कौन सी एक मुख्य थीम में से नहीं है, तो इनके अलावा ये जो छः यहाँ पे पॉइंट्स लिखे हुए हैं, इनके अलावा जो भी आ जाएगा वो उसमें आपकी मुख्य थीम नहीं होगी। तो इन छः थीमों को आप लोग याद रखिएगा। यहाँ से एक क्वेश्चन आपका बन रहा है हर एग्जाम में। अब हम बात करेंगे मधुमक्खी पालन के बारे में। तो, तो इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं जिससे आप लोगों को विजिबल हो जाए, सही देख, देख पाए। पहला है मधुमक्खी पालन। बिहार के मुजफ्फरपुर का बोचाहा गांव, इस इलाके में लीची के पेड़ बहुत अधिक पाए जाते हैं। याद रखिएगा, बिहार का जो मुजफ्फरपुर जिला है उसमें बोचाहा गांव है के है, उसमें लीची के पेड़ जो हैं अत्यधिक पाए जाते हैं। लीची के फूल मधुमक्खियों को बहुत लुभाते हैं, इसलिए इस क्षेत्र के लोग मधुमक्खी पालकर शहद बनाने का काम करते हैं। याद रखिएगा इन पॉइंट्स को, यहाँ से आपके क्वेश्चंस बन रहे हैं। मधुमक्खी पालन को एपीकल्चर कहते हैं। अक्टूबर से दिसंबर मधुमक्खी के अंडे देने का समय होता है और यही मधुमक्खी पालन शुरू करने की करने का सबसे सही समय भी होता है। कौन सा? अक्टूबर से दिसंबर जो होता है वो मधुमक्खी पालन शुरू करने का सबसे अच्छा समय होता है। यहाँ से आपका क्वेश्चन बन सकता है और शायद एक दो एग्जाम में बन चुका है, एक दो पेपर में बन चुका है। आगे देखते हैं। आगे लिखा हुआ है लीची के फूल फरवरी में खिलते हैं। मधुमक्खी के हर छत्ते में एक रानी होती है जो अंडे देती है। छत्ते में कुछ नर मक्खी भी होती हैं। याद रखिएगा, मधुमक्खी का जो छत्ता होता है उसमें एक ही रानी मक्खी होती है जो अंडे देती है। आगे लिखा हुआ है छत्ते में बहुत सारे काम करने वाली मक्खियाँ भी होती हैं, यह दिन भर काम करती हैं। आगे देखते हैं।
आगे लिखा हुआ है, यह दिन भर काम करती हैं, शहद के लिए फूलों का रस ढूंढती हैं। जब किसी मधुमक्खी को रस का पता चल जाता है, जब किसी मधुमक्खी को रस का पता मिल जाता है तो वह एक तरह का नाच करती है। उससे दूसरी मक्खियों को पता चल जाता है कि रस कहाँ पर है। आगे लिखा हुआ है, वह रस को, वह रस से शहद बनाती है। छत्ता बनाने का काम भी इन्हीं का होता है और बच्चे पालने का भी काम इन्हीं का होता है। किनका? जो ये वर्कर बीज होती हैं, जो काम करने वाली मधुमक्खियाँ होती हैं, इनका छत्ता बनाने का काम और मधुमक्खियों को पालने का काम भी इन्हीं का होता है। आगे देखते हैं क्या लिखा हुआ है। आगे लिखा हुआ है, मधुमक्खी पालन में बक्से का प्रयोग किया जाता है। इस बक्से में चीनी का मीठा घोल डाला जाता है। नर जो नर मक्खी होती हैं छत्ते के लिए कुछ खास काम नहीं करते हैं। जो नर मक्खी होती हैं वो छत्ते के लिए कुछ खास काम नहीं करते हैं। ध्यान रखिएगा, इस जो पीडीएफ है ये आप लोगों को हमारी वेबसाइट पे मिल जाएगी। वेबसाइट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा, वहाँ पे क्लिक करके आप ये पीडीएफ डाउनलोड कर पाएंगे। आगे लिखा हुआ है, मधुमक्खी के डंक में फॉर्मिक अम्ल होता है। क्या होता है? मधुमक्खी का जो डंक होता है उसमें फॉर्मिक अम्ल होता है। आगे देखते हैं, अब चींटियों के बारे में बात करेंगे कि चींटियों के बारे में कौन-कौन सी विशेषताएं होती हैं। लिखा हुआ है, चींटियां मिलजुल कर रहती हैं और चींटियों का काम बटा रहता है। जो चींटियां होती हैं वह मिलजुल कर रहती हैं और चींटियों का काम जो होता है बटा होता है, सबका अलग-अलग काम होता है। रानी चींटी अंडे देती है, सिपाही चींटी बिल का ध्यान रखती है। यानी जो चींटियां और मधुमक्खी होती हैं इनका लमसम एक तरीके का ही सबका काम होता है। आगे देखते हैं, आगे लिखा हुआ है, काम करने वाली चींटियां भोजन ढूंढकर बिल तक लाती हैं। जो काम करने वाली चींटियां होती हैं वो भोजन को ढूंढकर बिल तक लाती हैं। चींटियां चलते समय ज़मीन पर कुछ छोड़ती हैं जिसे सूंघ कर पीछे आने वाली चींटियों को रास्ता मिल जाता है। और जो दीमक और ततैया होते हैं ये भी समूह में रहते हैं, ये भी सामाजिक कीट होते हैं। आगे बात करेंगे रेशम के कीट के बारे में। लिखा हुआ है, रेशम का कीट अपनी मादा को इसकी गंध से कई किलोमीटर दूरी से पहचान लेता है। जो सिल्की वॉर्म होता है, जो सिल्क वॉर्म होता है वो अपनी मादा को कई किलोमीटर दूर से उसकी गंध से पहचान लेता है। नेक्स्ट पॉइंट है मच्छर के बारे में। मच्छर हमारे शरीर की गंध, खासकर पैर के तलवे की और हमारे शरीर की गर्मी से हमें ढूंढ लेते हैं। मच्छर जो होते हैं हमारे शरीर की गंध, जिसमें खासकर हमारे जो पैर के तलवा होते हैं उनकी गर्मी से हमारे हमें ढूंढ लेते हैं। मच्छर पानी में अंडे देते हैं। जो मच्छर होते हैं वो अपने अंडे पानी में देते हैं। आगे देखते हैं, आगे लिखा हुआ है, डेंगू, मलेरिया, चिकनगुनिया बीमारी मच्छरों के द्वारा फैलती हैं। कौन कौन सी बीमारी? डेंगू, मलेरिया और चिकनगुनिया मच्छरों द्वारा फैलने वाली बीमारी है, तो उनको आप लोग याद रखिएगा। लिखा हुआ है, रुके हुए पानी में या इकट्ठा हुए पानी में मलेरिया के मच्छर पैदा होते हैं। जो रुका हुआ पानी होता है या फिर जो इकट्ठा हुआ पानी होता है उसमें मलेरिया के मच्छर या बच्चे पैदा होते हैं। इसीलिए मच्छरों के प्रजनन को रोकने के लिए पानी में तेल डालना उचित रहता है। इससे पानी का पृष्ठ तनाव कम हो जाता है और ऑक्सीजन की आपूर्ति रुक जाती है, जिससे मच्छर का लार्वा मर जाता है। ध्यान रखिएगा, जो खून चूसने का काम मच्छर करते हैं वह मादा मच्छर ही करती है, नर मच्छर खून नहीं चूसते हैं। ये पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। जो मादा मच्छर होती है केवल वही खून चूसती है, और वो क्यों चूसती है? अपने अंडे और अपने बच्चों को सेने के लिए खून को चूसती है। उनको पोषक तत्व प्रदान करने के लिए खून चूसने का काम मादा मच्छर करती है। आगे देखते हैं, नेक्स्ट पॉइंट है डॉग या कुत्ता के बारे में। लिखा हुआ है, कुत्तों की गलियों में अपनी जगह बटी होती है। एक कुत्ता दूसरे कुत्ते के मलमूत्र की गंध से जान लेता है कि उसके इलाके में बाहर का कुत्ता आया था। जो कुत्ता होते हैं उनकी गलियां जो होती हैं वो बटी होती हैं, और एक कुत्ता दूसरे के मलमूत्र या यूरिन की स्मेल से जान जाता है कि उसके इलाके में बाहरी कुत्ता कोई आया था। हम बात करेंगे चूहा, उल्लू, मैना, चीलबाज और गिद्ध के बारे में। लिखा हुआ है, पहला पॉइंट लिखा हुआ है, चूहा की देखने की क्षमता कम होती है। चूहा होता है उसके देखने की क्षमता कम होती है, लेकिन सूंघने, छूने, टेस्ट करने की क्षमता अधिक होती है। चूहे की देखने की क्षमता कम होती है, लेकिन सूंघने, छूने और टेस्ट करने की क्षमता अधिक होती है। नेक्स्ट है उल्लू। उल्लू अपनी गर्दन पीछे तक घुमा सकता है। अगला पॉइंट है मैना के बारे में। मैना झटके से अपनी गर्दन आगे पीछे करती है। तो आप लोग यहाँ पे उल्लू और कन-, और मैना में कंफ्यूज मत होइएगा। जो उल्लू होता है वो अपनी गर्दन को पीछे तक घुमा सकता है, लेकिन जो मैना होता है वो अपनी गर्दन को झटके से आगे पीछे करता है। आगे लिखा हुआ है चीलबाज और गिद्ध के बारे में। लिखा हुआ है चीलबाज और गिद्ध हमसे चार गुना अधिक दूरी तक देख पाते हैं। चील की पूंछ खांचे वाली होती है। आगे देखते हैं। आगे लिखा हुआ है गिद्ध मरे हुए जानवरों को खाकर जगह साफ कर देता है और आकाश में ऊंचाई पर उड़ता रहता है। जो गिद्ध होता है वह मरे हुए जानवरों को खाता है और उस जगह को साफ कर देता है और यह आकाश में बहुत ऊंचाई पर उड़ता है। अब हम बात करेंगे कल चिड़ी या इंडियन रॉबिन बर्ड के बारे में।
लिखा हुआ है, कल चिड़ी पत्थरों के बीच अपना घोंसला बनाती है। इनकी घोंसले में पौधे की नाजुक टहनी, जड़ें, ऊन, बाल, रुई सब बिछा रहता है। जो कलचिड़ी या रॉबिन बर्ड होता है, इनके घोंसले में टहनी, जड़, रुई, ऊन, बाल आदि चीज़ें बिछी रहती हैं। यह छोटे-छोटे कीड़े खाती हैं। जो रॉबिन बर्ड होता है यह छोटे-छोटे कीड़े मकोड़ों को खाती हैं। इनकी चोंच अंदर से लाल होती है। किसकी? जो कल चिड़ी या रॉबिन बर्ड होती है, इनकी चोंच अंदर से लाल होती है। नेक्स्ट है कौवा। कौवा के बारे में बात करेंगे। लिखा हुआ है, कौवे के घोंसले में लोहे के तार और लकड़ी की टहनियाँ जैसी चीज़ें देखने को भी मिलती हैं। जो कौवा का घोंसला होता है उसके घोंसले में लोहे के तार और लकड़ी की टहनियाँ देखने को मिलती हैं। कौवा पेड़ की ऊंची डाल पर अपना घोंसला बनाता है। जो कौवा होता है वह पेड़ की ऊंची डाल पर अपना घोंसला बनाता है। आगे लिखा हुआ है, कोयल अपना घोंसला नहीं बनाती है, वह कोई वह कौवे के घोंसले में अंडे देती है। जो कोयल होती है वह अपना घोंसला नहीं बनाती है, वह अपने अंडे कौवे के घोंसले में देती है। आगे लिखा हुआ है, कौवा अपने अंडों के साथ साथ कोयल के अंडे को भी सेता है। नेक्स्ट पक्षी है हमारा फाख्ता पक्षी। इसके बारे में देखते हैं। लिखा हुआ है, फाख्ता कैक्टस कांटों के बीच या मेहंदी की मेड़ में अपना घोंसला बनाता है। जो कैक्टस पक्षी होता है वह अपना घोंसला मेहंदी की मेड़ में या फिर कांटों के बीच में बनाता है। नेक्स्ट है गौरैया यानी स्पेरो बर्ड। लिखा हुआ है, गौरैया अलमारी के ऊपर या आईने के पीछे अपना घोंसला बनाती है। जो गौरैया पक्षी होती है वह अपना घोंसला अलमारी के ऊपर या आईने के पीछे बनाती है। नेक्स्ट बात करेंगे बसंत गोरी के बारे में। लिखा हुआ है, बसंत गोरी यह गर्मियों में टुक टुक करती रहती है, पेड़ के तने में गहरा छेद बनाकर उसमें अंडे रखती है। जो बसंत गोरी पक्षी होती है वह गर्मियों के मौसम में टुक टुक करती रहती है तथा पेड़ के तने में गहरा छेद बनाकर उसमें अपने अंडे रखती है। याद रखिएगा बसंत गोरी के बारे में ये वाला पॉइंट। आगे है कबूतर। कबूतर जो होता है पुराने मकान या खंडहर में अपना घोंसला बनाते हैं। नेक्स्ट है दर्जिन चिड़िया। दर्जिन चिड़िया अपनी नुकीली चोंच से पत्तों को सी लेती है और उनसे एक थैली जैसी बना लेती है और उसी में अपने अंडे देती है। तो याद रखिएगा दर्जिन चिड़िया के बारे में ये पॉइंट्स है। तो जो दर्जिन चिड़िया होती है वह अपनी नुकीली चोंच से पत्तों को आपस में सी लेती है और उसी के अंदर अपने अंडे देती है। नेक्स्ट पक्षी हमारा शकरखोर पक्षी। शकरखोर किसी छोटे पेड़ या झाड़ी की डाली पर अपना लटकता हुआ घोंसला बनाता है। याद रखिएगा शकरखोर जो पक्षी होता है वह किसी छोटे पेड़ या झाड़ी की डाली पर अपना लटकता हुआ घोंसला बनाता है।
इसका घोंसला बाल, मकड़ी के जाले, पतली टहनियाँ, बारीकी घास, सूखे पत्ते, रुई, पेड़ की छाल के टुकड़ों और कपड़ों के चीथड़े आदि से बना होता है। जो शकरकोर पक्षी होता है उसका घोंसला बाल, मकड़ी के जाले, पतली टहनियाँ, बारीक घास, सूखे पत्ते, रुई, पेड़ की छाल आदि के टुकड़ों से बना होता है। नेक्स्ट है नर वीवर पक्षी। इसके बारे में देखते हैं क्या लिखा हुआ है। लिखा हुआ है नर वीवर पक्षी अपने घोंसले बनाते हैं। मादा वीवर उन सभी घोंसलों को देखती है और फिर उनसे और फिर उनमें से जो घोंसला सबसे पसंद आता है उसमें वह अपने अंडे देती है। जो नर वीवर होता है वह घोंसले को बनाता है, फिर जो मादा वीवर होती है वह उन घोंसलों को देखती है, फिर उन घोंसलों में से जो मादा वीवर होती है उसको जो घोंसला सबसे अच्छा लगता है, जो उसको पसंद आता है, उसमें वह अपने अंडे देती है और उस नर वीवर के साथ में रहती है। आगे बात करेंगे, आगे लिखा हुआ है पक्षी केवल अंडे देने के लिए घोंसला बनाते हैं। जो पक्षी होते हैं वो केवल अपना घोंसला अंडे देने के लिए बनाते हैं। जब अंडों से बच्चे निकल जाते हैं तो वह घोंसला छोड़कर उड़ जाते हैं। याद रखिएगा, जो पक्षी होते हैं वह अपना घोंसला अंडे देने के लिए बनाते हैं। जब अंडों से बच्चे निकल जाते हैं तो वह अपना घोंसला छोड़कर उड़ जाते हैं। घोंसला छोड़कर पक्षी अलग-अलग जगह चले जाते हैं, पेड़ों पर और ज़मीन पर और पानी में। आगे लिखा हुआ है अधिकतर पक्षियों की आंखें उनके सिर के दोनों तरफ होती हैं। जो अधिकतर पक्षी होते हैं उनकी आंखें सिर के दोनों तरफ होती हैं। एक पक्षी एक ही समय में दो अलग-अलग चीज़ों को देख सकता है, यानी उन पर नज़र डाल सकता है। पक्षी जब अलग-अलग चीज़ों पर अपनी आंखें केंद्रित करते हैं तो उनका देखने का दायरा बढ़ जाता है। आगे लिखा हुआ है और जब ये बिल्कुल सामने देखते हैं तो इनकी दोनों आंखें एक ही चीज़ों पर देखती हैं। ज़्यादातर पक्षियों की आंखों की पुतली घूम नहीं सकती हैं, वह अपनी गर्दन घुमाकर ही आसपास देखते हैं। पक्षियों के पंख उन्हें उड़ने में मदद करते हैं और उन्हें गर्माहट भी देते हैं। उनमें नए पंख आते रहते हैं और पुराने पंख झड़ते रहते हैं। कुछ पक्षी अलग-अलग खतरे के लिए अलग-अलग आवाज़ें निकालते हैं, जैसे उड़कर आने वाले दुश्मन के लिए अलग आवाज़ निकालते हैं, ज़मीन पर चलकर आने वाले के लिए दूसरी तरह की आवाज़ निकालते हैं। पक्षियों के कान दिखते नहीं हैं, लेकिन इनके सिर के दोनों तरफ छोटे-छोटे छेद होते हैं जो पंखों से ढके रहते हैं। पक्षी इन्हीं की मदद से सुनते हैं। अब हम बात करेंगे हाथी के बारे में। लिखा हुआ है हाथी को पानी और कीचड़ में खेलना बहुत पसंद होता है। सभी को पता होगा, जो हाथी होता है उसको पानी और कीचड़ में खेलना बहुत पसंद होता है। क्यों? क्योंकि उससे उसके शरीर को ठंडक मिलती है। हाथी के कान पंखे जैसे होते हैं। जो हाथी होता है उसके कान पंखे जैसे होते हैं। गर्मी लगने पर हाथी अपने कान को हिलाकर हवा करता है। तीन महीने के हाथी का वजन लगभग 200 किलोग्राम या दो क्विंटल होता है। आगे लिखा हुआ है, एक बड़ा हाथी दिन में 100 किलोग्राम से ज़्यादा पत्ते व झाड़ियाँ खा लेता है। ध्यान रखिएगा, कभी-कभी पेपर में 100 किलो 100 किलोग्राम की जगह पे एक क्विंटल भी लिखा हुआ आ जाता है। तो एक क्विंटल या 100 किलोग्राम की बात की जाए, दोनों एक ही चीज़ें हैं। आगे लिखा हुआ है, हाथी बहुत कम आराम करता है, एक दिन में केवल दो से चार घंटे ही सोता है। तो याद रखिएगा, जो हाथी होता है वह बहुत कम आराम करता है, एक दिन में केवल दो से चार घंटे ही सोता है। आगे लिखा हुआ है, हाथी परेशानी आने पर एक दूसरे की मदद करते हैं। अब हाथियों के झुंड के बारे में बात करेंगे, यहाँ से कई बार क्वेश्चंस बन चुके हैं। लिखा हुआ है, झुंड में केवल हाथनियाँ और बच्चे ही रहते हैं। हाथी का झुंड होता है उसमें हाथनियाँ और उनके बच्चे ही रहते हैं। आगे लिखा हुआ है, झुंड की सबसे बुजुर्ग हथनी ही पूरे झुंड की नेता होती है। याद रखिएगा, जो झुंड होता है उसमें जो सबसे बुजुर्ग हथनी होती है, जो सबसे बूढ़ी हथनी होती है, वही पूरे झुंड की नेता होती है। इस झुंड में दस या बारह हथनी और बाकी बच्चे होते हैं। चौदह से पंद्रह साल तक तक हाथी झुंड में रहता है, फिर वह झुंड को छोड़कर चला जाता है। याद रखिएगा, जो हाथी होता है वह चौदह से पंद्रह साल तक इस झुंड में रहता है, फिर इस झुंड को छोड़कर चला जाता है। हम बात करेंगे स्लोथ के बारे में। ध्यान रखिएगा, ये आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। लिखा हुआ है, स्लोथ दिखने में भालू की तरह होता है, पर यह भालू से अलग होता है। जो स्लोथ होता है वह दिखने में भालू की तरह होता है, लेकिन यह भालू नहीं होता है, यह भालू से भिन्न होता है। ये दिन में करीब सत्रह घंटे पेड़ से उल्टे लटक कर आराम से सोता है। तो ये बात किसके बारे में की जा रही है? ये बात स्लोथ के बारे में की जा रही है। आगे लिखा हुआ है, ये सप्ताह में एक बार ही शौच के लिए पेड़ से नीचे उतरते हैं। जो स्लोथ होते हैं वह पूरे सप्ताह में एक बार ही शौच के लिए पेड़ से नीचे उतरते हैं। जिस पेड़ में रहते हैं उसी पेड़ के पत्ते खाकर अपना पेट भरते हैं। ध्यान रखिएगा, जो स्लोथ होते हैं जिस पेड़ पर रहते हैं उस पेड़ की सारी पत्तियां खा जाते हैं और उससे अपना पेट भरते हैं, और ये अत्यधिक आलसी भी होते हैं।
आगे लिखा हुआ है, चालीस वर्ष के अपने जीवन में ये सिर्फ आठ पेड़ों पर ही घूमते हैं। ये इतने आलसी होने के कारण चालीस वर्ष का इनका जीवन होता है, उसमें केवल आठ पेड़ पर ही अपना जीवन व्यतीत कर पाते हैं। आगे देखते हैं बाघ या टाइगर के बारे में कुछ पॉइंट्स लिखे हुए हैं। लिखा हुआ है, बाघ अंधेरे में हमसे छः गुना बेहतर देख सकता है। बाघ की मूछें हवा में हुए कंपन को भांप लेती हैं, जिससे उसे शिकारी का, शिकारी की सही स्थिति का पता चल जाता है और इससे वह अंधेरे में रास्ता भी ढूंढ लेता है। बाघ अपने इलाके में मूत्र कर करके अपनी गंध छोड़ता है। दूसरे बाघ इस गंध को तुरंत पहचान लेते हैं, यानी जो कुत्तों वाला सिस्टम था सेम वही सिस्टम भी बाघों का भी होता है। आगे लिखा हुआ है, बाघ मौके के अनुसार अपनी आवाज़ बदलता रहता है। बाघ का गुर्राना तीन किलोमीटर दूर तक सुना जा सकता है। देखिएगा, जब बाघ गुर्राता है तो उसका गुर्राना तीन किलोमीटर दूर तक सुना जा सकता है। बाघ के दोनों कान बाहर की आवाज़ इकट्ठा करने के लिए अलग-अलग दिशा में बहुत ज़्यादा घूम भी जाते हैं। तो ये पॉइंट अभी आपके एग्जाम में पूछा गया है कि वह कौन सा जानवर है जिसके कान बहुत अधिक ज़्यादा घूम जाते हैं एक आवाज़ को इकट्ठा करने के लिए। तो क्या हो जाएगा उसका आंसर? उसका आंसर बाघ हो जाएगा। आगे लिखा हुआ है, बाघ हवा से पत्तों के हिलने और शिकारी की झाड़ियों में हिलने से हुई आवाज़ में अंतर को तुरंत भांप लेते हैं। जो बाघ होता है वह हवा से पत्ते हिले हैं या फिर कोई शिकारी जो है वह झाड़ियों पर चल रहा है, उसकी आवाज़ में अंतर करके उसको भांप लेते हैं। हम बात करेंगे सांप या स्नेक के बारे में। लिखा हुआ है, हमारे देश में केवल चार तरीके के ही जहरीले सांप पाए जाते हैं। ये आपके NCERT में लिखा हुआ पॉइंट है। आगे लिखा हुआ है कौन कौन से हैं उस चार तरीके के। पहला है नाग, दूसरा है करेत, तीसरा है दुबोइया और चौथा है अफाई। तो याद रखिएगा कौन कौन से चार तरीके के जहरीले सांप हैं। नाग, करेत, दुबोइया तथा अफाई, चार तरीके के ही जहरीले सांप हमारे भारत देश में पाए जाते हैं। जब सांप किसी को काटते हैं तो उसके दो खोखले जहर वाले दांतों से उस व्यक्ति के शरीर में जहर चला जाता है। तो याद रखिएगा सांप के जो है दो खोखले दांत होते हैं, ना कि चार होते हैं। कई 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 बार जो है पेपर में चार खोखले दांत लिख दिया लिख देता है, तो वो आपका ऑप्शन जो है बिल्कुल गलत हो जाएगा। आगे देखते हैं, लिखा हुआ है इस जहर से बचने के लिए उस व्यक्ति को सीरम नाम की दवाई दी जाती है, जो सांप के जहर से ही बनाई जाती है। यानी सांप के काटने की जो दवाई होती है वह सांप के ही जहर से बनाई जाती है। आगे लिखा हुआ है सांप के नुकीले दांत होते हैं, लेकिन वह अपने शिकार को चबाकर नहीं खाता बल्कि पूरा निगल जाता है। सांप के दांत नुकीले होते हैं लेकिन वह अपने शिकार को चबाकर नहीं बल्कि पूरा निगल जाता है।
आगे लिखा हुआ है, सांप के बाहरी कान नहीं होते हैं, वह ज़मीन पर हुए कंपन को सुन लेता है या फिर उसकी फील कर लेता है। सपेरों को कालबेलिया भी कहते हैं। जो सपेरे होते हैं उनको कालबेलिया कहते हैं या फिर जो सांप को पालते हैं उनको कालबेलिया बोला जाता है। कालबेलिया नाच में सांप जैसी मुद्राएं होती हैं। आगे देखते हैं, आगे बात करेंगे लंगूर के बारे में। लिखा हुआ है, जंगल में ऊंचे पेड़ पर बैठ लंगूर अपने पास आती मुसीबत को देखकर खास तरह की आवाज़ निकाल कर अपने साथियों को संकेत देता है। जो लंगूर होता है वह पेड़ की ऊंची डाल पर बैठकर अपने पास आ रहे शिकार को देखकर अलग तरीके की आवाज़ निकालता है। आगे लिखा हुआ है मगरमच्छ के बारे में देखते हैं क्या इनके बारे में पॉइंट लिखा हुआ है। लिखा हुआ है मगरमच्छ के छोटे छेद जैसे कान होते हैं लेकिन आसानी से दिखाई नहीं देते हैं। जो मगरमच्छ होता है उसके कान छोटे छेद जैसे होते हैं लेकिन वो आसानी से दिखाई नहीं देते हैं। छिपकली के भी कान छोटे छेद जैसे होते हैं। मछलियाँ खतरों की चेतावनी एक दूसरे को बिजली तरंगों से देती हैं। जो मछलियाँ होती हैं खतरे की चेतावनी एक दूसरे को बिजली तरंगों से देती हैं। डॉल्फिन भी अलग-अलग तरह की आवाज़ें निकालती है और एक दूसरे से बात भी करती है। जो डॉल्फिन मछली होती है वह अलग-अलग तरह की आवाज़ें निकालती है और एक दूसरे से बातें भी करती हैं। नेक्स्ट है, गिलहरी के दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं। दांतों से काटते और कुतरते रहने के कारण इनके दांत घिस भी जाते हैं। तो याद रखिएगा, जो गिलहरी होती है उसके दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं और दांतों से काटते और कुतरते रहने के कारण इनके दांत घिसते भी रहते हैं। तो ये थी आज की हमारी क्लास। आई होप आपको क्लास अच्छी लगी होगी और यहाँ से आप लोगों को क्वेश्चंस मिलेंगे ही मिलेंगे। ध्यान रखिएगा, इस क्लास की पीडीएफ हम अभी आप लोगों के जो हमारी वेबसाइट है उस पर अपलोड कर देंगे, जिसका लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पे जाके आप लोग इस पीडीएफ को डाउनलोड कर पाएंगे, जिससे आप लोगों को काफ़ी सारी हेल्प मिलने वाली है और इस क्लास से आपके लगभग तीन से चार क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। तो क्लास को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।